Hello my friends, welcome to my channel gardening at home. और बिल्कुल शुरुआत मैंने आपको अपने ये नेट को हिलते हुए दिखाया क्योंकि बहुत ही तेज़ी से हवा चल रही है और ऐसा लग रहा है कि शाम को बिल्कुल आंधी तूफ़ान तो ज़रूर से आने वाला है और बारिश भी ज़रूर से होगी। तो ये मौसम है, बिल्कुल आप लोगों के यहाँ भी एक दो बारिश हो ही गई होगी। और अब ये जो मौसम आने वाला है हमारे जून का, तो बहुत ही डेंजरस होता है आंधी तूफ़ान का मौसम हमारे garden के लिए। कोई ना कोई प्लांटर इधर उधर गिरते ही हैं, कोई ना कोई प्लांट डैमेज होते ही हैं। तो बस सिक्योरिटी से आप अभी से ही अपने garden को मेंटेन कर लीजिए, उसे मैनेज कर लीजिए कि आने वाला समय आपके garden के लिए ख़राब ना हो, ये आंधी तूफ़ान, ये बारिश बिल्कुल भी डैमेज ना कर पाए आपके टेरेस garden को। आज का टॉपिक यही है, आने वाले बरसात की तैयारी, जून की तैयारी, क्या-क्या काम करने हैं हमें, वो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहला काम, अगर आपने प्लांटर्स ऐसी जगह रखे हैं कि वो गिर सकते हैं हवा के झोंके से, उसे आप तुरंत उतार कर ऐसी जगह रख दीजिए कि वो बिल्कुल हवा या आंधी तूफान आने पर गिरे नहीं, डैमेज ना हो और आपके प्लांट्स ख़राब भी ना हो। तो मैंने भी ये काम करना है क्योंकि मैंने भी बहुत सारे प्लांटर्स ऐसी जगह रखे हैं ना, आप देख रहे होंगे वो क्यारी के ऊपर मैंने कुछ प्लांटर्स रखे हैं, छोटे-छोटे से ही हैं, पर उसे मुझे बिल्कुल हटा कर रखना है और उसे मैं बिल्कुल तुरंत यहाँ से हटाने वाली हूँ क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं ना आंधी तूफ़ान का साइन, ये बहुत ही डेंजरस होता है और हमारे प्लांटर्स के साथ-साथ हमारे प्लांट्स भी ख़राब होते हैं। तो आई थी हवा ये देखकर मैं अपने garden में काम ही करने के लिए, तो सोचा क्यों ना इसी टॉपिक को आप लोगों से भी शेयर कर लूँ और आप लोगों को भी बिल्कुल ये वार्निंग दे दूं कि आप लोग भी तुरंत तुरंत ये सारे काम अपने garden में ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला काम मैंने आपको बताया कि अगर आपने कोई भी प्लांटर ऐसी जगह रखे हैं कि वो गिर सकते हैं आंधी तूफान आने पर, तो तुरंत उसे आप वहाँ से हटा दीजिए, ज़मीन पे रख दीजिए, ऐसी जगह रख दीजिए कि वो वहाँ से गिरे ना। तो ये काम बहुत ही ज़रूरी है। मैंने बहुत सारे प्लांटर्स ऐसे तो नहीं रखे कि वो गिरे, बस ये कुछ चार पांच प्लांटर हैं जो गिरने की संभावना है आंधी तूफान आने से, तो ये मैं बिल्कुल हटा देने वाली हूँ यहाँ से। दूसरा जो डेंजर है मुझे ये ग्रीन नेट का, क्योंकि आंधी तूफान आता है ना तो सबसे पहले यही खुल के भागता है और बहुत ही परेशान करता है। ये तो हर साल का नियम है, ये खुलेगा कहीं ना कहीं से खुलेगा, चाहे आप उसे जितनी भी सिक्योरिटी से बांधें खुलेगा ही खुलेगा और नीचे गिरेगा तो आपके प्लांट्स को भी डैमेज करेगा। तो ये बात का ध्यान रखते हुए मैंने कहीं ना कहीं से अपने कुछ ग्रीन नेट हटा दिए हैं और आप देखेंगे सामने से यहाँ पे यहाँ पे मैंने ओपन कर दिया है ये एरिया और इधर का और आगे का मैंने ग्रीन नेट बिल्कुल हटा दिया है क्योंकि इस साइड में धूप भी बहुत ज़्यादा नहीं रहती है, पूरे दिन की धूप नहीं रहती, बस मॉर्निंग की धूप रहती है। तो इधर का मैंने नेट बिल्कुल हटा दिया है, इधर का लगा है क्योंकि ये मौसम कभी एकदम तेज़ी से धूप होने वाला है और कभी एकदम से बारिश, और ये प्लांट्स को ख़राब भी करती है। बहुत सारे प्लांट्स तुरंत बारिश और फिर दूसरे दिन तेज़ धूप से बिल्कुल कुमला जाते हैं और ख़राब हो जाते हैं। तो थोड़ा सा ग्रीन नेट इस समय अभी आप रिमूव ना करें। हाँ, लेकिन आने वाले समय में बारिश के मौसम में मैं ये तुरंत ही हटा देती हूँ, लेकिन अभी भी बहुत तेज़ धूप हो रही है और आने वाले समय में मैं ये ग्रीन नेट जो अभी मैंने इधर का हटाया है ये सारे ग्रीन नेट हटा देने वाली हूँ। तो जून में जहाँ आंधी तूफान का आगमन हो जाएगा वहाँ ये मेरे सारे ग्रीन नेट हट जाएंगे, क्योंकि डेली बारिश होगी, रोज़ ही बारिश हो रही है, तो हम कहाँ तक इन शेड्स में रखेंगे अपने प्लांट्स को, क्योंकि देखिए एकदम बहुत ज़्यादा जब प्लांट्स गीले हो जाते हैं, बारिश डेली बारिश हो रही है, तो उनको थोड़ा सा सूखने के लिए भी थोड़ा सा एयर सर्कुलेशन भी बहुत ही ज़रूरी है। और बिल्कुल अगर आप उसे कैद करके रख देंगे ना ग्रीन नेट में, तो फिर वहाँ पे भी प्लांट्स आपके ख़राब हो जाते हैं। देखिए दोनों ही तरफ से नुकसान है, बारिश का बहुत ज़्यादा और बारिश का बहुत ज़्यादा नुकसान के साथ साथ फ़ायदा भी है। फ़ायदा ये है कि आपके प्लांट्स को एक नई एनर्जी मिलती है, प्लांट्स एकदम खिलखिला जाते हैं, बिल्कुल ग्रीन हो जाते हैं, इन अमृत है एकदम समझ लीजिए। बारिश तो हमारे प्लांट्स के लिए अमृत ही है, पर ये आंधी तूफान तो बहुत ही डेंजरस है हमारे सारे ही प्लांट्स के लिए। तो ये तो ग्रीन नेट मैं हटाने वाली हूँ, ये काम आप भी कर सकते हैं। आंधी तूफान आने से पहले अपने सारे ग्रीन नेट को रिमूव कर दीजिए, या फिर आप उसे इतने अच्छे से सिक्योर कर दीजिए कि आंधी तूफान भी उसको बिगाड़ ना पाए, आपका, आपके गार्डन को डैमेज ना कर पाए। इस बात का ध्यान करते हुए उसे एकदम अच्छे से लॉक कर दीजिए, अच्छे से टाइट कर दीजिए ताकि वो बिल्कुल खुले ना। लोहे का तार मैंने यूज़ किया हुआ है इसको बांधने के लिए, ताकि आने वाले आंधी तूफान में ये ग्रीन नेट हमें परेशान ना करे। लेकिन कुछ कहीं ना कहीं से तो खुलेगा, ये तो मालूम है। जब बहुत तेज़ से आंधी तूफान आता है तो जब गमले गिर जाते हैं तो ये ग्रीन नेट क्या है, निकलना तो है ही इसे। अच्छा, ये तो हो गई तैयारी हमारे आंधी तूफान की। बरसात में मई जून में, जून के मौसम में हमें और क्या काम करना है, देखिए तैयारी करनी है, अपने प्लांट्स को बचाना है फंगस से और बिल्कुल बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग से, क्योंकि देखिए ज़्यादा डेली पानी बरसते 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 ओवर वाटरिंग हो जाती है हमारे प्लांटर्स में और प्लांट्स, कई सारे प्लांट्स हमारे डैमेज हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो बारिश से पहले अपने सारे प्लांटर्स की आप गुड़ाई कर दीजिए और गुड़ाई करने के बाद ये भी सिक्योर कर लीजिए कि आपके जो प्लांटर हैं उसका ड्रेनेज होल बंद नहीं है। अगर आपने बहुत दिन से उसी प्लांटर में आपने प्लांट्स लगाए हुए हैं, जैसे हमारे जो बहुत ही बड़े बड़े से प्लांट्स हो गए हैं और बहुत दिन से बड़े बड़े गमलों में लगे हुए हैं, तो सिक्योर कर लीजिए इनका, इनका ड्रेनेज होल तो सही है ना कि ज़्यादा पानी, लगातार पानी बरसने से आपके प्लांट्स ओवर वाटरिंग से, रूट रॉट की प्रॉब्लम से ख़राब नहीं होंगे, इस बात की सिक्योरिटी आप कर लीजिए। और एक काम आप ये भी कर सकते हैं कि बहुत ज़्यादा पानी ना भरे आपके प्लांटर में, तो इसके लिए मैं आपको एक सोल्यूशन और दे सकती हूँ जो मैंने किया हुआ है। यहाँ पे देखिए आपको एक होल नज़र आएगा, यहाँ पे जस्ट मिट्टी के ऊपर, यहाँ पे यहाँ तक ही मिट्टी है मेरी, ये देखिए आपको मेरा हाथ अंदर से दिख रहा है। तो मैंने बिल्कुल होल किया हुआ है जहाँ तक मिट्टी है उसके ऊपर, ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी भरे वो यहाँ से ऊपर से निकल जाए। तो बहुत ज़्यादा पानी इसमें भरा नहीं रहेगा, पूरा आपका गमला लबालब पानी से भर नहीं जाएगा बरसात के मौसम में, और आपका प्लांट ओवर वाटरिंग से ख़राब नहीं होगा। तो इस बात का भी आप बिल्कुल सिक्योरिटी कर लीजिए। और जैसे मैंने कहा कि फंगस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो बिल्कुल बरसात के बाद आप फंगिसाइड, एक चम्मच फंगिसाइड एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करिए और अपने सारे प्लांट्स पे स्प्रे कर दीजिए ताकि कोई भी फंग, फंगस ना हो। और अभी से आप बिल्कुल एक एक चम्मच फंगिसाइड अपने सारे ही प्लांटर में दे दीजिए। गुड़ाई कर करके आप थोड़ा थोड़ा फंगिसाइड या नीम की खली को बिल्कुल आप दे सकते हैं अपने सारे ही प्लांटर्स में इस समय। और ये काम बहुत ही ज़रूरी है। तो इस समय आपका ये मस्ट वर्क है कि आपको सारे ही गमलों में, अपने सारे ही प्लांटर्स में फंगिसाइड और नीम की खली का जो मिश्रण है वो अपने सारे ही प्लांटर्स में देना है। और बारिश के बाद फंगिसाइड का स्प्रे अपने सारे प्लांट्स में करना है, जिससे कोई भी फंगस, कोई भी रूट रॉट की प्रॉब्लम आपके प्लांट्स को डैमेज ना कर पाए। और ये सारी सिक्योरिटी आपने कर ली तो बस आपके garden भी और आपके प्लांट्स भी और आप भी रेनी सीज़न को जमकर एंजॉय करिए। बहुत सारा काम है और रेनी सीज़न में आपको एक काम और भी करना है। रेनी सीज़न का मस्ट वर्क होता है कटाई छटाई। तो जो भी प्लांट्स आपके बहुत ज़्यादा लैगी हो गए हैं, काट छटाई, कटाई छटाई आप कर दीजिए और कटाई छटाई करने के साथ साथ उनकी कटिंग्स भी लगा दीजिए। और आने वाले विंटर्स की भी आपको तैयारी करनी है। गुलदाउदियों की आप कटिंग्स लगा सकते हैं इस समय, तो बिल्कुल अपने गुलदाउदियों को भी रेडी कर लीजिए। और बिल्कुल बरसात में उनकी भी बहुत सारी कटिंग्स लगाइए ताकि आने वाला विंटर आपका भी और भी खूबसूरत हो। तो फ्रेंड्स, ये है June वर्क आपका garden में और ये बहुत ही ज़रूरी है। तैयारी कर लीजिए आने वाले आंधी तूफान की और बारिश की और एंजॉय करिए। तो चलिए इसी के साथ अपने video का करती हूँ एंड फिर मिलूंगी नए video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching and happy gardening to all of you friends. Bye.